Hello friends, स्वागत है आपका essentials of medical science में। आज हम बात करने वाले हैं हमारे अगले टॉपिक की, जो है inguinal canal. Inguinal canal की हम बात करेंगे। तो inguinal canal क्या होती है ना, inguinal canal एक ओब्लिक इंटरमस्कुलर पैसेज है। इंटरमस्कुलर मतलब मसल्स के बीच में से एक कैनाल जा रही है, उसे हम inguinal canal कहते हैं। ओब्लिक इंटरमस्कुलर पैसेज है, कहाँ पे? Lower part of the anterior abdominal wall. Anterior abdominal wall के लोअर पार्ट में ये कैनाल प्रेजेंट होती है। अब इसकी सिचुएशन मतलब कि कहाँ सिचुएटेड है अगर हम देखें तो ये medial half of the inguinal ligament के ऊपर प्रेजेंट है। इंग्विनल लिगामेंट हमें पता है कहाँ होता है, लोअर पार्ट में होता है एब्डोमेन के, तो उसके मीडियल हाफ जो है उसके ऊपर प्रेजेंट है क्या, inguinal canal, ठीक है। अब लेंथ की बात करें तो inguinal canal 4 सेंटीमीटर लंबी है, या फिर इसको 1.5 इंचेस भी हम बोल सकते हैं, ठीक है, 4 सेंटीमीटर लंबी होगी। उसके बाद बात करें डायरेक्शन की, इसकी डायरेक्शन कुछ इस तरह की होती है। इसका क्या मतलब हुआ, ये लेटरल माने और ये मीडियल माने तो ये डायरेक्शन मीडियल की तरफ जा रही है, तो क्या मीडियल ही होगी। सेकंड is downward, नीचे की तरफ जा रही है और आगे की तरफ जाती है, तो मीडियली डाउनवर्ड्स एंड फॉरवर्ड्स इसकी डायरेक्शन है। extent की बात करें तो इसमें दो रिंग्स होती हैं, एक डीप इंग्विनल रिंग और एक superficial inguinal ring. Deep inguinal ring की बात करें तो deep inguinal ring oval shape की होती है और कहाँ होती है, 1.2 सेंटीमीटर जो ऊपर प्रेजेंट होती है मिड इंग्विनल पॉइंट के, मिड इंग्विनल पॉइंट के 1.2 सेंटीमीटर ऊपर है और ओवल शेप की है डीप इंग्विनल रिंग। अच्छा, अब बात करें सुपरफिशियल इंग्विनल रिंग की, तो ये क्या है, ये ट्रायंगुलर है। डीप कैसी थी, ओवल थी। सुपरफिशियल कैसी है, ट्रायंगुलर है। किसके अंदर प्रेजेंट है, एक्सटर्नल ओब्लिक की एपोन्यूरोसिस, एक्सटर्नल ओब्लिक मसल की एपोन्यूरोसिस के अंदर ये गैप बनता है ट्रायंगल शेप का, उसे हम सुपरफिशियल इंग्वाइनल रिंग कहते हैं। अब जो सुपरफिशियल रिंग है वो ट्रायंगुलर है, तो उसका एक बेस होता है और ये दो क्रूरा होते हैं। क्रूरा ऊपर मिलते हैं इंटरक्रूरल फाइबर्स की मदद से, और इसकी जो 2.5 सेंटीमीटर ये लॉन्ग होते हैं, ठीक है। और बेस की बात करें तो बेस प्यूबिक क्रेस्ट से बनता है, ठीक है, प्यूबिक क्रेस्ट, और 1.2 सेंटीमीटर इसकी लेंथ है बेस की। तो हमने बात की सुपरफिशियल रिंग कैसी है, ट्रायंगुलर शेप की है। अब हम इसको अगर थोड़ा समझें तो मान लीजिए ये है हमारी inguinal canal, ठीक है। तो इसकी डायरेक्शन कैसी है आप देखें, ऐसे जा रही है, ठीक है, ऐसे जा रही है नीचे की तरफ, तो मीडियल जा रही है, ये मीडियल है, ये लेटरल है, तो ये मीडियल की तरफ जा रही है, तो मीडियली ऊपर और डाउनवर्ड नीचे की तरफ जा रही है और आगे की तरफ जा रही है, तो मीडियली डाउनवर्ड एंड फॉरवर्ड। ये आगे की तरफ क्या है, ये एक्सटर्नल ओब्लिक की एपोन्यूरोसिस है, पीछे है फेशिया ट्रांसवर्सैलिस, ठीक है। अब ये क्या हुआ, हमने बात की एक सुपरफिशियल रिंग है, एक डीप रिंग है, ये हो गया डीप रिंग, ये होगी सुपरफिशियल रिंग। सुपरफिशियल रिंग की बात करें तो ये होती है ट्रायंगुलर इन शेप, हमने बात की दो क्रूरा होते हैं इसके और एक बेस होता है, ठीक है। डीप की हमने बात की, डीप होती है ओवल शेप की, ठीक है, और 1.2 सेंटीमीटर ऊपर होती है मिड इंग्विनल पॉइंट के। तो ये है हमारी inguinal canal, ठीक है। अब हम बात करने वाले हैं इसकी boundaries की, मतलब inguinal canal की boundaries की अगर हम बात करें तो इसकी एक एंटीरियर वॉल है। ये क्या है, ये एंटीरियर वॉल होगी, ये वाली आगे एंटीरियर वॉल, पीछे पोस्टीरियर वॉल। तो एंटीरियर वॉल ना दो तरह से बनती है, एक तो पूरी एंटीरियर वॉल बन रही है, ठीक है, और एक इसका जो लेटरल 1/3 जो है उसके अंदर एक एंटीरियर वॉल। अब ये inguinal canal है, इसके आगे वाला हिस्सा पूरा एंटीरियर है ना, इसके पीछे वाला पूरा पोस्टीरियर है। तो एंटीरियर वॉल की बात करें, सबसे पहले पूरे एंटीरियर वॉल होल एक्सटेंट में बात करें तो सबसे पहले आती है स्किन, ठीक है, हमने लेयर पढ़ रखी है एब्डोमेन की, स्किन, उसके बाद आता है सुपरफिशियल फेशिया, उसके बाद आता है एक्सटर्नल ओब्लिक एपोन्यूरोसिस। ये है एक्सटर्नल ओब्लिक एपोन्यूरोसिस जिसके अंदर ये ट्रायंगुलर गैप प्रेजेंट है, ठीक है, सुपरफिशियल इंग्वाइनल रिंग। अब लेटरल 1/3 की बात करें ना, तो इसके अंदर लेटरल 1/3 में क्या आती है, एक मसल आती है, ये है हमारी इंटरनल ओब्लिक मसल। अब हम बात करें, ये इसके आगे है एंटीरियर, ये इंटरनल ओब्लिक मसल जो है ना, ये इसके ऊपर से ऐसे जाती है, ऊपर से जा रही है इसके inguinal canal के, तो ऊपर से जाएगी तो रूफ भी बनाएगी इसका, और पीछे जाके पोस्टीरियर वॉल में भी आती है, लेकिन पोस्टीरियर वॉल में ये ट्रांसवर्सस एब्डोमिनिस के साथ मिलके क्या बना देती है, कॉन्जॉइंट टेंडन। हम उसकी बात करेंगे बाद में, कॉन्जॉइंट टेंडन की। तो एंटीरियर वॉल हमने बात की, लेटरल 1/3 में मैंने अभी दिखाया क्या बना रहा है, लेटरल 1/3 में ये इंटरनल ऑब्लिक मसल बना रही है, ये इस तरफ है, ये देखो ये एंटीरियर है, इसको देखेंगे ऐसे ऊपर से तो ये इंटरनल ऑब्लिक मसल है, ठीक है, ये ऐसे ऊपर से जाएगी उसके inguinal canal के और इधर जाके कॉन्जॉइंट टेंडन बना देगी। तो एंटीरियर वॉल लेटरल 1/3 में आता है इंटरनल ऑब्लिक मसल के फ्लैशी फाइबर्स, ठीक है। पोस्टीरियर वॉल में देखें तो आता है फेशिया ट्रांसवर्सैलिस, ये है fascia transversalis, posterior wall oval opening होती है जिसके अंदर। फेशिया ट्रांसवर्सैलिस के बाद क्या आएगा, एक्स्ट्रा पेरिटोनियल टिश्यू, उसके डीप में क्या है, parietal peritoneum, visceral peritoneum viscera को कवर किए हुए है। उसके बाद दूसरी लेयर पेरिटोनियम की उसके बाद होगी ना, तो हम बाहर से अंदर जाएंगे तो पहले पेराइटल पेरिटोनियम आएगी, ठीक है। अब मीडियल 1/3 इसके बात करें मीडियल 1/3 की, तो हमने बात की थी कि ये इधर जाके ये कॉन्जॉइंट टेंडन बन रहा है, इस तरफ ये कॉन्जॉइंट टेंडन है, तो कॉन्जॉइंट टेंडन जब बन रहा है तो मीडियल 2/3 में क्या आएगा, कॉन्जॉइंट टेंडन आएगा। और यहाँ पे जो इंग्विनल लिगामेंट है ना, वो नीचे बेस बना रहा था, वो ऐसे रिफ्लेक्ट हो जाता है, मतलब ये इंग्विनल लिगामेंट है ये ऐसे रिफ्लेक्ट हो जाता है, इसलिए reflected part of inguinal ligament भी आता है मीडियल 2/3 के अंदर, ठीक है, पोस्टीरियर वॉल के अंदर। अब बात करें रूफ की, रूफ में आपको बता चुका हूँ इंटरनल ऑब्लिक ऊपर से जा रही है, ट्रांसवर्सस एब्डोमिनिस भी ऊपर से जा रही है, दोनों मिलके पोस्टीरियर वॉल में क्या बना रहे हैं, कॉन्जॉइंट टेंडन, दोनों मिलके यही दोनों में इंटरमिक्स होकर इनके फाइबर्स कॉन्जॉइंट टेंडन बनाते हैं। उसके बाद बात करें फ्लोर की, तो फ्लोर में हमने बताया था पीछे कि इंग्विनल लिगामेंट के ऊपर प्रेजेंट होती है inguinal canal, तो फ्लोर कौन बनाएगा, इंग्विनल लिगामेंट, और कौन बनाता है, लैक्यूनर लिगामेंट बनाता है। मीडियल एंड के ऊपर लैक्यूनर लिगामेंट प्रेजेंट होता है। लैक्यूनर लिगामेंट क्या था, एक्सटेंशन थी किसकी, इंग्विनल लिगामेंट की। अब सेक्स डिफरेंस भी आता है inguinal canal के अंदर। मेल्स के अंदर जो inguinal canal है वो लंबी होती है फीमेल्स के कंपैरिजन में, ठीक है। अब इसके अंदर से कुछ स्ट्रक्चर्स जाते हैं inguinal canal से। मेल के अंदर जाते हैं स्पर्मेटिक कॉर्ड। स्ट्रक्चर जाते कैसे हैं, मतलब यहाँ से डीप से घुसेंगे, ये डीप इंग्विनल रिंग है, यहाँ से घुसेंगे और यहाँ से आगे से निकल जाएंगे, सुपरफिशियल रिंग से बाहर निकल जाएंगे। ये सुपरफिशियल रिंग से बाहर निकल रहे हैं, डीप से घुस रहे हैं। तो कौन कौन से स्ट्रक्चर है मेल्स में? स्पर्मेटिक कॉर्ड। फीमेल्स की बात करें तो राउंड लिगामेंट ऑफ यूट्रस आ जाता है, क्योंकि स्पर्मेटिक कॉर्ड फीमेल्स में तो होता नहीं ना। अब एक है इलियो इंग्विनल नर्व। ये इलियो इंग्विनल नर्व का क्या फंडा है ना, ये डीप से घुसती नहीं है, मतलब घुसती डीप से नहीं है लेकिन निकलती सुपरफिशियल जो रिंग है उससे है। तो ये पूरी तरह से पास नहीं करती inguinal canal से, बस आगे से सुपरफिशियल इंग्विनल रिंग से निकलती है। तो इंग्विनल नर्व हो गया, इसके थ्रू जो स्ट्रक्चर पास हो रहा है। अब हम एक बार डायग्राम देख लेते हैं जो मैंने आपको अभी दिखाया था, उसमें मैंने बताया एंटीरियर वॉल, ये हम ऊपर से देख रहे हैं, ठीक है। एंटीरियर वॉल क्या, एक्सटर्नल ऑब्लिक एपोन्यूरोसिस। ये पोस्टीरियर वॉल कौन बना रहा है, फेशिया ट्रांसवर्सैलिस। ये deep inguinal ring, superficial inguinal ring. Direction कैसी है, ऐसे है, ये लेटरल है तो ये मीडियल हो गया, तो मीडियल ही जा रही है, डाउनवर्ड जा रही है, फॉरवर्ड जा रही है। अब डीप इंग्विनल रिंग जो है ना, उसके साथ ये फेशिया ट्रांसवर्सैलिस था। अब एंटीरियर वॉल की बात कर रहे थे हम, एंटीरियर वॉल में एक्सटर्नल ओब्लिक एपोन्यूरोसिस आ गया, और अगर सिर्फ लेटरल 1/3 को देखें तो इंटरनल ओब्लिक एपोन्यूरोसिस आ रहा है। पोस्टीरियर वॉल में देखें मीडियल 2/3 में तो कॉन्जॉइंट टेंडन आ रहा है और reflected part of the inguinal ligament. ये पोस्टीरियर में क्यों है, क्योंकि ये है inguinal canal, इसके पीछे वाला सब पोस्टीरियर वॉल, इसके आगे वाला सब एंटीरियर वॉल में, ठीक है। तो ये हमने बात की inguinal canal की। नेक्स्ट वीडियो में हम बात करेंगे mechanism of the inguinal canal, किस तरह से ये एक वर्क करती है inguinal canal. तो अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करना और इस चैनल को सब्सक्राइब कर देना। Thank you.